हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे CSS में बेसिक सेलेक्टर के बारे में। तो मैंने वो फाइल ओपन कर लिया है जो हमने पिछले tutorial में बनाई थी। तो पिछले tutorial हमने दो फाइलें बनाई थी, एक एक्सटर्नल फाइल बनाई थी और एक हमने अपने HTML की फाइल बनाई थी। तो अब हम इसमें सबसे पहले हेडिंग दे देते हैं बेसिक सेलेक्टर की। बेसिक सेलेक्टर को हम यानी कि कहाँ पर यूज़ करते हैं और क्यों यूज़ करते हैं। बेसिक सेलेक्टर को हम ज़्यादातर अपने इंटरनल इन स्टाइल शीट के अंदर यूज़ करते हैं और एक्सटर्नल स्टाइल शीट के अंदर यूज़ करते हैं, यानी कि इन पेज और एक्सटर्नल पेज के अंदर हम इनको यूज़ करते हैं। बेसिक सेलेक्टर पांच किस्म के होते हैं। एलिमेंट सेलेक्टर हो गया, class selector, ID selector, universal selector और group selecter. तो हम जो इसमें पढ़ेंगे वो तीन सेलेक्टर पढ़ेंगे, यानी कि हम इसमें तीन सेलेक्टर पढ़ने वाले हैं, जो है एलिमेंट सेलेक्टर, उसके बाद आता है एक, इसका थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं, क्लास सेलेक्टर है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा है id selecter. अच्छा, हमने जो पढ़ना है इन तीन सेलेक्टरों को पढ़ना है, एलिमेंट सेलेक्टर, क्लास सेलेक्टर और id selecter. मैं आपको एलिमेंट सेलेक्टर के बारे में बताता हूँ। जो हमारे एलिमेंट सेलेक्टर हैं, यानी कि वो मिसाल के तौर पे हमारा जो है एच वन है, ठीक है, हम लिखते हैं यहाँ पे इंटर किया, ये ये हमारे पास हेडिंग है एच वन, ठीक है। दूसरी हमारे पास हेडिंग होगी, मैं ले लेता हूँ यहाँ पर मिसाल को तौर पर एक इमेज ले लेता हूँ, ठीक हो गया। तो यहाँ पर करली ब्रैकेट क्लोज होगी। एक तीसरी ले लेते हैं, ठीक है। इसी तरह एक हेडिंग है हमारे पास फॉर्म की, ठीक हो गया। तो ये हो गया क्लोज वन। अब हमारे पास तीन हेडिंग है, एक ये है, एक इमेज है टैग दिया हुआ है, एक फॉर्म टैग्स दिया हुआ है, यानी कि तीन टैग्स दिए हुए हैं। जब हम इनके अंदर कोई चेंजिंग करेंगे, यानी कि अगर हमने इनके चेंजिंग करनी है तो एच वन को उठाएंगे, उसके अंदर चेंजिंग करेंगे। मिसाल के तौर पर मैं आपको यहाँ पर लगा के दिखाता हूँ। हमने अगर एच वन का कलर चेंज करना है, ठीक है, तो मैंने कि मैं कलर इसका रेड करूँ, तो इसका फ़ॉन्ट साइज़ मैं अगर चेंज करना चाहूँ टू पिक्सल, ठीक है, सॉलिड ग्रीन, इसी तरह, यानी कि हम इनके अंदर जो भी चेंजिंग करेंगे वो हमारा एलिमेंट सेलेक्टर को हम उठाते हैं, उनके अंदर हम स्टाइलिंग करते हैं इसी तरह, ठीक है। मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ।
कोई भी टैग्स है उसको हम उठाएंगे, उसकी स्टाइलिंग करेंगे तो हमारा एक वो हम उसको एलिमेंट सेलेक्टर कहते हैं। तो मैं यहाँ पे एक हेडिंग वन दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे दे, दे लिख लेते हैं हेडिंग टू। तो मैं इसमें लिख लेता हूँ C S S selector tutorial, tutorial, ठीक है। तो एक हेडिंग और लेते हैं, हेडिंग थ्री, मैं इसमें लिख लेता हूँ M sorry Meister Ilyas coding. तो इसको हम क्या करेंगे, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी। अब हमारे पास हेडिंग कितनी हो गई है, छः हेडिंग है, जिसमें से एच वन जो आ रहा है, एच वन है दो बार आ रहा है, ठीक है, एच टू भी दो बार आ रहा है और एच थ्री भी टू बार आ, दो, दो बार आ रहा है। तो मैं एच वन को, ये जो हमारा एच वन है इसको जब उठाऊंगा, मैं इसमें आऊँगा तो इसको हम ख़त्म कर देते हैं। तो <clears throat> ये हमारी फ़ाइल है, एक्सटर्नल फाइल, ये हमने लिखी थी, लिंक लिया होता पिछले tutorial में हमने बनाई थी। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, इसमें टाइप भी एट्रीब्यूट्स आता है, टाइप यानी कि आप इसमें क्या टाइप करने वाले हैं, हमने इसमें क्या लिखना है, टेक्स्ट लिखना है CSS के लिए, ठीक है। तो ये हम एट्रीब्यूट्स में देते हैं, दे ना दें कोई मसला नहीं होता। तो अब हम अपने एक्सटर्नल फाइल में चलेंगे जो हमने बनाई थी स्टाइल डॉट CSS में, इसका लिंक हमने अपनी इस फाइल में दिया हुआ है। तो अब हम जो भी इस, इसमें लिखेंगे वो हमारी इस फाइल में ऐड हो जाएगी, ठीक है। एक्सटर्नल फाइल हमने पिछले tutorial में पढ़ी थी। तो अब मैंने एच वन को उठाना है, एच वन हमारा टैग्स है, यानी कि एच वन जो एलिमेंट्स है इसको उठाऊंगा, कलर ब्लैक ऑन ऑफ करूँगा, तो इसमें मैं इसका कलर कर देता हूँ क्या बोला, ग्रीन। तो सेव करते हैं, जाते हैं अपनी H T M L file में, मैं इसको करता हूँ सेव। ये देखें अब एच वन हमने एक लिया है। अब जितने भी हमारे पेज के अंदर एच वन आ रहे थे वो उन पर हमारा कलर अप्लाई हो गया है। इसी तरह हम एक और एलिमेंट ले लेते हैं, एच टू को ले लेते हैं, ठीक है, ये भी खड़ा रहे। इसके अलावा हम जब एच टू लेंगे तो मैं इसका कलर कर देता हूँ, इसका कलर क्या कर देता हूँ, इसका कलर कर देता हूँ ब्लू। सेव करते हैं, यहाँ से सेव करेंगे, ये देखें अब एच वन एच टू हमारे पास दो आ रहे थे तो उन दोनों पर ही ब्लू कलर अप्लाई हो गया है। तो ये हमारा एलिमेंट सेलेक्टर था, यानी हमें जो भी टैग्स लेते हैं उस टैग्स पे ऊपर प्रॉपर्टी डालते हैं, प्रॉपर्टी जो भी प्रॉपर्टी लेते हैं उसकी वैल्यू डालते हैं, वो हमारा कलर चेंज होता है। या कोई भी फ़ॉन्ट साइज़ अगर हमें चेंज करना है, बॉर्डर लगाना है किसी भी टैग्स का, तो हम डायरेक्ट टैग्स उठाते हैं तो उसके अंदर चेंजिंग करते हैं, स्टाइलिंग करते हैं। तो ये इसको हम कहते हैं एलिमेंट सेलेक्टर। इसके बाद जो हम पढ़ने वाले हैं सेलेक्टर वो है हमारा क्लास सेलेक्टर।
क्लास सेलेक्टर को हम मल्टीपल चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, यानी कि अब अगर इसको आप एक टैग्स में भी लगा सकते हैं, इसको हम टैग्स के अंदर लगाते हैं। मिसाल के तौर पर ये हमारा एच टू है, तो इसके अंदर मैं अब हम क्या करूँगा, इसके मैं कर देता हूँ ख़त्म, ठीक है, इसको हम डिलीट कर देते हैं। तो मैं आपको समझाने के लिए एच टू में आ जाते हैं। मैं इसमें लिखूँगा क्लास, ये हमारा सिलेक्टर है, ठीक है। अब इसके अंदर हम कोई भी नाम दे सकते हैं, आप अपनी मर्ज़ी से, ये डिपेंडेंट यू है कि आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी नाम इसमें दे सकते हैं। तो मैं इसमें लिख लेता हूँ, नेम ही लिख लेते हैं। तो मैं नेम नाम लिखा, तो हम आए इसमें। तो अब हमने क्लास लगाने के लिए क्या करते हैं, पहले डॉट लिखते हैं, फिर क्लास का नेम लिखते हैं। जो हमने नेम लिखा था, क्या लिखा था, नेम ही लिखा था। तो हम करते हैं इसमें कलर, मैं इसका कलर कर देता हूँ जी ब्राउन, ठीक है, B R O W N brown, ठीक है। तो अब मैं इसको हमारी एच टी एम एल फाइल में जाएंगे, इसको मैं सेव करूँगा, ये देखना। अब एच टू हमारे पास दो थे, लेकिन इस पर अप्लाई नहीं हुआ। एलिमेंट जो सिलेक्टर था, हम जो भी एक टैग्स लेते थे, टैग्स जितने भी टैग्स थे सेम टैग्स में अप्लाई हो जाता था। यानी कि अगर हमने किसी एक टैग्स के ऊपर कोई कलर अप्लाई करना है, कोई काम करना है, तो हम इस तरह क्लास यूज़ कर सकते हैं। क्लास देंगे और उस पर वो अप्लाई हो जाएगी। अब हमारा एच टू का कलर चेंज हो गया है। क्लास का ये फ़ायदा है। अब क्लास को हम मल्टीपल यूज़ भी कर सकते हैं। हम यहाँ में ये क्लास लिखा, अब यहाँ पर भी हम लिख लेते हैं एच वन में, इस एच वन में मैं लिख लेता हूँ क्लास नेम, यही सेम नाम हम मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, यानी कि क्लास को हम मल्टीपल दफ़ा यूज़ कर सकते हैं। तो मैं सेव करूँगा, अब क्या होगा, हमने एक बार यहाँ पर दिया हुआ है, सिर्फ क्लास लिखा और उसका नाम लिख दिया, ठीक है। लेकिन अब हम इसको अगर दस बार भी लिखेंगे ना, तो दस चीज़ों का कलर चेंज हो जाएगा। देखा है, हम मैं, मैंने इन दोनों में से दो को चेंज करना था, तो दो बार हमने क्लास यूज़ किया, ठीक है। अच्छा, क्लास का एक ये है कि इसके जो नाम नेम है ना, आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर अंडरस्कोर लिख के अ-, अगला नाम भी दे सकते हैं, यानी कि सेलेक्टर, आप अंडरस्कोर लगा सकते हैं, आप लगा सकते हैं हैफन, यानी कि हैफन लगा सकते हैं। उसके अलावा आप अंडरस्कोर लगा सकते हैं। ये हैफन है, अंडरस्कोर जो है ये वाला अंडरस्कोर है और ये वाला जो है ये हैफन है, ठीक है। ये दोनों अप्लाई करते हैं। इसके अलावा आप कैमल केस में भी लिख सकते हैं, यानी कि कैमल केस ये वाला, मैं इसको थोड़ा यार जूम कर लेता हूँ, ये देखें अब सही समझ दिखाई दे रहा है। यानी कि कैमल केस जो है वो ये है, यानी कि आप, अ, बड़ा हर्फ लिखते हैं एक, ठीक है, नेक्स्ट जो आप वर्ड लिखते हैं वो एक कैपिटल में लिखते हैं, तो इस तरह भी काम करता है, यानी कि नेम सेलेक्टर। अब मैं जाऊंगा इसमें तो मैं क्या करूँगा, अब हमारे पास एक और क्लास बन गई है, ठीक है। मैं यहाँ पे लगाऊंगा और उसका नाम लिखूँगा, क्या था, नेम सेलेक्टर, नेम सेलेक्टर। तो इसका हम कलर कर देते हैं, क्या कर देते हैं जी, येलो कर देते हैं, ठीक है, येलो। तो सेव करते हैं, ये देखिए अब इसका कलर येलो हो चुका है। यानी कि आप इसको आप हैफन भी लगा सकते हैं बीच में, दरमियान में अंडरस्कोर भी लगा सकते हैं और इस तरह कैमल केस में भी लिख सकते हैं। इसके बाद जो हमने पढ़ना है वो है आईडी। आईडी को आप सिर्फ पर्टिकुलर टैग्स के लिए यूज़ करते हैं, यानी कि आप सिर्फ एक टैग्स में एक बार उसको लगा सकते हैं। अगर दूसरे टैग्स में लगाएंगे तो वो दूसरी आईडी होगी। क्लास में तो आप एक नेम को मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आईडी में आप मल्टीपल यूज़ नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे ये एच वन है, मैं इसमें दूंगा आईडी लिखूँगा और यहाँ पे लिख दूँगा ilyas, मैं लिख लेता हूँ ilyas, ठीक है। तो अब जाके हम क्या करते हैं, मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं लिखूँगा आईडी। आईडी लिखने के लिए क्या करेंगे, हम हैश लगाएंगे, हैश लगाएंगे, फिर आईडी का जो नेम लिया था मैंने ilyas दिया था, तो अब हम क्या करेंगे, इसमें लिख लेंगे, इसका कलर चेंज कर लेते हैं। मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ ग्रीन। तो मैं सेव करता हूँ, एक मिनट, हम जाते हैं HTML वाले पेज में और इसको मैं कर देता हूँ सेव। ये देखें अब ये ग्रीन हो गया है। आईडी को हम सिर्फ पर्टिकुलर चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं। तो ये था हमारी आईडी। आईडी को हम मल्टीपल चीज़ों के लिए यूज़ नहीं कर सकते। अब इनमें से अब ये तीनों काम कर रही हैं। अब जो साद सबसे ज़्यादा जो वैल्यू मिलती है वो पहले आईडी को मिलती है, ठीक है। मैं आपको बता दिखाता हूँ, यानी कि हमने इसमें आईडी भी लगा दी और इसमें मैं क्लास भी लगा लेता हूँ, क्लास भी मैं लगा लेता हूँ, मैं क्लास लगा लेता हूँ, इसमें हम सेलेक्टर। अब मैंने इसमें क्लास भी लगाई है, आईडी भी लगाई है, तो अब किसको ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगी, मैं यहाँ पे चलते हैं। अब आप जा यहाँ पे क्या करते हैं, एक हमने क्लास लगाई है देखिए एस सेलेक्टर नाम की, तो सेलेक्टर नाम की हमने क्लास लगाई है, तो इसका मैं कलर कर देता हूँ रेड। अब से आते हैं हम यहाँ पे, मैं इसको सेव करता हूँ।
ये देखें हमने इस जो फर्स्ट वाला हमारा जो एच वन हेडिंग आ रही है इसमें हमने एक क्लास लगाई है और एक आईडी लगाई है, और सबसे ज़्यादा जो वैल्यू मिली है वो आईडी को मिली है। सबसे पहले जो वैल्यू वैल्यू मिलती है वो आईडी को मिलती है, उसके बाद क्लास को मिलती है, उसके बाद हमारी जो है एलिमेंट्स है सिलेक्टर उसको मिलती है, ठीक है। जो हमारा मल्टीपल एलिमेंट सेलेक्टर है उसको मिलती है प्रायोरिटी ज़्यादा। तो इस तरह हमारे जो सिलेक्टर थे काम करते हैं। तो तब तक के लिए इतना ही। Thank you, take care, bye bye.